अगर 272 का आकड़ जादो ही आकड़ा पार भारतियंतर पाटी नहीं कर पाती तो प्लान भी क्या होगा बीजेपी का कोई प्लान भी नहीं है इस ता क्वेस्ट्टन देज नोटराइस प्रधान मंतरी को चुन रही है वो भी जान रहे हैं मुझे तो मालूम नहीं मगर उनका वेकिसम का प्लान भी तई होगा चार तारिक के बागता ओपोजिशन का मानना है कि बीजेपी राम मंदिर को भी पॉलिटिसाइस कर रही है उनको देश की जनता को बताना चाहिए कि राम मंदिर की प्यान प्रतिष्टा में वो लोग क्यों नहीं गए यह एपिस्वेंट की पॉलिटिक्स करने के लिए आरोप लगाता है कि विपक्ष जो है वो इस देश को शरिया के हिसाब से चलाना चाहता है अपने गोशना पत्र में का है कि हम परस्नल लॉज को इंट्रडीश करेंगे तो परस्नल लॉज कौन सा है विपक्ष जन्देश खाली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंगा सेलेक्शन का संदेश खाली चुनावी मुद्दा नहीं है एक महिला मुख्यमंत्री के नाग के नीचे सालों तक धर्म के आधार पर महिलाओं का सोशन होता रहे इससे ज्यादा सर्मनाक बात कोई हो ही नहीं सकाए तो अमेज जी यह चुनाव आकरी दोर में अब लगबग लगबग पहुंच चुका है पांच चरण समाप्त हो गए हैं और आप दावा कर रहे हैं कि चौते चरण के बादी बीजेपी को 270 के पार चली गई है तो यह कॉन्फिडेंस है या ओर कॉन्फिडेंस मैं मानता हूँ कि हमारी स्थिति कापी अची है हम 400 अपार करेंगे हर जगह पे हर चरण के बाद और चुनाव की लेडियों के बाद मैं कारे करता हो कि इसे प्रणिते हैं जो जमीन पर लडाई लड़ते हैं हमारे विरोधी दलो की रणनिति को जो जमीन इस तरव पर जिसक तो मुझे लगता है किसी भी सर्वेसे एसेस्मेंट करिब करिब सत्य के नगदी है। चुनाव के नतीजों का आकलन नहीं होता है। ट्रेंट की बात करनी है तो इस देश में 30 साल से हंग पार्लामेंट चलती थी। चौधा में पूर्ण बहुमत की सरकार आई। उनलिस में फिर पूर्ण बहुमत की सरकार आई। तो ट्रेंट तो तोड़े हैं हमने, कई बार तोड़े हैं। और इस बार भी तीसरी बार भारतिय जन्ता पार्टी की मोदी जी के नित्रूतों में पूर्ण बहुमत की सरकार आएगी और एंडी ये चारसो पार करेगा। अगर 272 का आकर जादो ये आकड़ा पार भारतिय अंता पार्टी नहीं कर पाती तो प्लान भी क्या होगा बीजेपी का। कोई प्लान भी नहीं है, इस ता क्वेस्टन देज नोट अराइस। जी, प्रियंका गांधी ने एक हाली में इंटेव्यू दिया था और उस इंटेव्यू में कहा कि कॉंग्रेस की वज़ा से इस देश के अंदर लोकतंत्र है, अगर एक चाय वाला भी प्रधान मंत्री बनाया है तो वो कॉंग्रेस की देन है। अब मुझे नहीं मालूम है लोग क्या बोल रहे हैं। कि आए साइद उनको। कॉंग्रेस के वज़ा से लोकतंत्र नहीं है, इस देश की 130 करोर की जंता की वज़ा से इस देश में लोकतंत्र है। क्योंकि हमारे यहां लोकतंत्र की स्पिरिट सालों पुरानी है और अब यह पाताल से गहरी हो चुकी है। इसको कोई नहीं बदल सकता है। क्या आपको लगता है क्योंकि आप अपने भाष्णों में बोलते हैं प्रधानमंत्री मोधी भी कहते हैं कि इंडिया आलाइं जो है इंडिय गटवंदन जो है उपांट साल में प्रदानमंत्री देगा। ने पहले सब्सक्राइब, हमने नहीं कहा है, इंडी गटवंदन के एक नेता नहीं कहा है, कि हमारे पास अभी नेता नहीं है, हम बारी-बारी एक-एक साल सत्ता समछे करें। कि इस बार राइबरेली की जनता जो है वो सिरफ एक सांसत नहीं चुन रही है वो प्रधानमंत्री को चुन रही है कि आपको लगता है विपक्ष भी तोरा कॉंफिटेंट हुआ है बीते पांचरों में तो राइबरेली की सीट जितने के लिए साध उन्हों ने कहा होगा वो भी जान रहे हैं मुझे तो मालूम नहीं मगर उनका वेकिशन का प्लान भी तई होगा चार तारीक के बाद का लेकिन उद्धव ठाकरे भी कह रहे है कि मैं तो मोदी जी को फूर प्रधानमंत्री कहा करूंगा मैं तो शपत ग्रहन का नियो आता देता हूं हमें शाजी को र कर रहे हैं कि रियल पार्टी हमें और बीजेपी ने हमारे साथ हमारी पार्टी को तोड़ दिया है दिखे मुझे बात बताईए अगर सहरत पवार जी अजीद पवार को अपना वारिस गोसित करते तो पार्टी तूपती क्या और उद्धव जी अपने बेटे की जगे एकन को कभी सफलता नहीं लेकिन क्या आपको लगता है कि वो एक नीचे की तरफ एक सिंपती का मैसेज देने में कामियाब रहे देखे सिंपती उनके लिए रहती है जिनके साथ अन्याय हो उद्धव जी ने तो अपने सिध्धन अपना घट बंदन तोड़कर हमें डीच करने का काम किया था मैं नहीं समझता है इनको किस प्रकार की सिंपती की अपिक्सा है आपके बात महराष्टर के भी ट्रेंड जाए होंगे क्या कहना चाहते हैं अप महराष्टर में देखे महराष्ट में कम और बेस हमारी सिती को बना कर रखेगे इसमें कोई बड़ा उलट फ्रे नहीं होगा अपकी तैली इंप्रूब हो सकती है महराष्टर हम हमारा बेज बना कर रखेंगा प्रैली में आपने बुला कि अर्विंद केजडिवाल एक यूटन नेता है किस कारण से आपने बुला इन्होंने कहा था कि हम ब्रष्टाचार के खिलाप लड़ाई लड़ रहे हैं हम पॉलिटिक्स में पभी नहीं आएंगे फिर पॉलिटिक्स में आकर पार्टि बनाई अन्दा बिचारे डाले गाउं सिध्धी चलेगे फिर कहा मैं कभी मुख्यमंतरी नहीं बनुगा तिन तिन बार मुख्यमंतरी बन गए इन्होंने सपत पत्र पर पर कहा था हम सरकारी कि यह सारी चीजे यूटन से भी बड़ी भैन उन्होंने का करप्षन के खिलाब बात करी उन्हों का कि मैं आउंगा तो सिलादिक्सित के करप्षन में जहल में जाएगी अज वही कॉंग्रेस के साथ मिलकर वो हमारे समने चुनाव लड़ रहे हैं तो सिरीज ऑप यूटन ले कि यह बाद मैं जेल जाओंगा नहीं जाओंगा यह तैक करेंगे चार जून के नतीजे इंडिया अलाइंस अकर सरकार में आता है तो मुझे जेल नहीं जाना पड़ेगा जहां तक मेरी समझ उनको एक जून को ही जलना है तो चार जून को तो वह जल में ही होगे लेकिन मैंने तो जज्मेंट के बारे में कि जिरिवाल जी के बारे में नहीं किया है क्यों आपको लगता है कि जज्मेंट खास है देखें किसी भी व्यक्ति को अपने कामकाज के लिए इस तरह से इंट्रिम बेल नहीं मिला है मानो कोई चार्ट एकाउंटन होगा कोई इंडेस्ट कभी नहीं मिले कॉंग्रेस के संधीब दिख्षित ने भी बात बोली कि अगर इस तरह की बेल मेलेगी तो कल तो कोई और अगर कोई ग्रिफतार होगा तो वह बेल मांगी तो देनी पड़ जाएगी फिर मुझे मालूम नहीं है मगर कहा है तो सही कहा है अगला सवाल मेरा है र राम मंदिर को भी पॉलिटिसाइज कर रही है और कैश करना चाहती है दोहजार चॉबिस की लोग सभाचुनाब में दिखे यह मुद्दा तब खड़ा होता है जब इन्होंने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्टा में हीसा नहीं लिया अगर वो ले लेते तो वहीं पर बा आर बार ए मुद्दा चुनाओं में मुद्दा बन जाता है जी आप अपनी रैलियों में अकसर बात करते हैं और कहते हैं आरोप लगाता है कि विपक्ष जो है वो इस देश को शरिया के हिसाफ से चलाना चाहता है यह हमारी बात नहीं है उन्होंने ही कहा है अपने घुशन कर रही है भारतियंता पाटी हमारे घुशना पत्र पर्सनल लॉज के क्या कहना चाहते हूं उसकी सपस्ता करें देश की जनका के सामने कि हम मुस्लिम पर्सनल लॉज की बात नहीं कर रहे हैं उनको कर देनी चाहिए सपस्ता लेकिन फिर आप भी तो अपना वोट बैंक साध कर देगा हमारे मुस्लिम बॉट बैंक वह साधने का प्राइस करें आप दूसरा मेरा सवाल है उनके घुशना पत्रों में जो चीज है इसको जनता के सामने रख रहे हैं बंगाल में ममता दिदी के गड़ को इस बार आप बहुत बड़े तरीके से चैलेंज कर रहे हैं कई पिनिन पोल्स ने तो बताया कि बीजेपी का नंबर पिछली बारी से बर सकता है लेकिन क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंगाल सेलेक्शन का संदेश खाली चुनावी मुद्दा नहीं है एक मैला मुख्यमंटरी के नाग के निचे सालों तक धर्म के आधार पर मैलाओं का सोषन होता रहे है और मैला मुख्यमंटरी इसलिए कुछ न करें कि सोषन करने वाले इनके कारे करता है इनकी वाट बैंक का हिस्सा है इससे ज़्यादा सरमनाक बात कोई हो यह नहीं सकती है यह इलेक्शन का मुद्दा नहीं है यह देश की सुचीता का मुद्दा है शासन किस तरह से चलना चाहिए आपकी वाट बैंक को एड्रेस करने के लिए मैलाओ का आप सोशन करने दोगे हम निश्चीत रूप से इस मुद्दे को इलेक्शन के समय में भी और इलेक्शन के बाद भी बंगाल की जनता के बीच में लिजा अक्सर आप बंगाल में अपनी रैलियों में ममतब इनर्जी का जो नारा है मा माटी मानुश उसको आप बदलते हैं और कहते हैं कि मुल्ला मद अब देश की घ्रह मंत्री भी है सिये के नाम पर इस देश के बड़े तपके को अल्प संखेकों को डराया जा रहा है बंगाल में कहा जा रहा है कि अमिच शागर जीत गया यानि बंगाल में भारतियनता पार्टी जीत गई तो सिये लागू होगा और चुन-चुन के निका अधा रही है वो है कि और इसा में ऑफिसर वस्स पॉलिटिशन को मुद्दा बना रही है क्या आपको ऑफिसर से समस्या है मुझे कोई समस्या नहीं है ओडिया जनता के अंदर यह समस्या है जी कि ओडिशा पर तमिल नारू से आयोए ऑफिसर कैसे सासन कर सकते हैं एजा कि और वहां पर जनता में ओडिया प्राइड का मुद्दा बना हुआ है अब औरिशा की जनता नेताई करना है जी मैं कश्मीर की बात करते देता हूं कश्मीर में भारते मत नरेंद मोदी की सरकार ने बहुत काम किया है और इस बार बंपर वोटिंग भी है इसको आप किस ध जो लोग आजादी की बात करते जो लोग अलग सम्विदान की मांग करते थी जी वो लोग भारतिया समविदान के तहर जो छुना हो रहा है उसका हिस्सा बने है और स्वागत योग्य है और गाटी की जंता ने भी बर चड़ कर वोटिंग की ए सारे रेकोर्ट गूटे हैं पिछले कई सालों के 33 सालों में सबसे ज्यादा वोटिंग अब हुई है तो मैं मानता हूँ यह बहुत अच्छी बात है कस्मीर के लिए भी अच्छी देश के लिए भी अच्छी जी बार-बार आप एक मुद्दा उठाते है अपनी रैली में पीयो के का पीयो के को आप कहते ह प्रस्ताव है कि पाक ऑक्क्यूपाई कस्मीर भारत का हिस्सा है इसमें पॉलिटिकल क्या है कुछ पॉलिटिकल नहीं है यह हमारा देश का स्टेंड है आप भी तो कह रहे हूं पीयो के भारत का हिस्सा है क्योंकि तो वही तो मैं कह रहा हूं लेकिन चुनावी रैली में इ काटियर केलाना की बात नहीं है पाक क्योपाइब का समीर की बात हरी कारी को लेकर आपकी रिएंग क्या है क्या है कि आपको लगता है वहां पर कोई जाटों का बड़ा विश्य है हरियाना में हम हमारी पोजीशन है वो समाल कर रखेंगे इसमें मैं कोई बड़ा डिटोडियेशन नहीं देख जी मेरे आखरी दो सवाल है धारा 370 हटाना एक एतिहासिक फैसला था बतौर ग्रेम मंत्री जब आप अपनी पूरी कारेकाल को देखते हैं वीते पांच साल के अंदर आपको लगता है कि ये बड़ा चैलेंज भी था आपके लिए अब हटी गया सांती भी है पांच साल हो गए अच्छा चल रहा है जी इस चुनाव में आपको आपको अमने कई चुनावों में देखा लेकिन अमित भाई अमित शा लेकिन इस बार आपको आपके जो च अब कारते हैं जी अमित शाजी फाइनल नंबर आपका क्या है हम 400 और बीजेपी का नंबर क्या होगा बीजेपी का नंबर अभी सात्यों चरंग के बाद ही असेस्मेंट आपाएगा परन्तों निश्ची तूप से 400 पार करें अमित शाजी आपने हमें अपना वक्त दिया इ लोग तंतर के इस महापर्व में आपको कामयावी मिले थन्यवाद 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 थन्यवाद